नमस्कार आप सभी को। आप इलेवेंथ क्लास की बुक खोलेंगे तो वहाँ पर आपको जवाहरलाल नेहरू जी का जवाहरलाल नेहरू जी का लिखा हुआ एक पाठ है, वो दिखेगा जिसका नाम है Bharat mata. चैप्टर का नाम है Bharat mata, ये नाम है, ठीक है। Bharat mata इस कहानी में क्या है, क्या है इस कहानी का सारांश, समरी, और वो आपको मैं कुछ ही मिनटों में आपको समझा दूंगा क्या है इस कहानी में, सारांश के रूप में बता दूंगा। अगर आप इसको डिटेल में अगर पढ़ना चाहते हैं, शब्दशः एक एक शब्द देख करके पढ़ना चाहते हैं, तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाइए, प्लेलिस्ट में आपको ये पूरा पार्ट जो है वो दिख जाएगा, नेहरू जी द्वारा लिखा हुआ Bharat mata, ठीक है। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लो और बने रहो हमारे साथ। आप पूरी हिंदी को पढ़िए, जैसे भी आपने पढ़ना है, कहानियाँ, कविताएं सब पढ़ें आप इसमें, ठीक है। शुरू करते हैं। बात है नेहरू जी के एक जलसे से दूसरे जलसे में जाने की। नेहरू जी जो थे वो एक जलसे से लेकर के दूसरे जलसे में जाते थे। जलसे क्या होती है? जलसे, जाला साए, जलसे क्या होते हैं? जलसे, जलसे होते हैं रैलीज़। जो नेता लोग हैं वो एक एक रैली में इधर से उधर जाते रहते हैं, तो वैसे नेहरू जी भी जाते थे। और नेहरू जी ये कहते हैं कि भारत की चर्चा वो ज़्यादातर करते थे, भारत देश की चर्चा उन्होंने करनी है, भारत देश की चर्चा करनी है उन्होंने। किन से करते थे वो भारत देश की चर्चा? ज़्यादातर वो उन्होंने कहा है कि मैं ग्रामीणों से चर्चा करता था, जो ग्रामीण लोग थे ना उन्हीं से चर्चा करता था, शहरी लोगों से नहीं करता था, क्योंकि शहरी लोग जो हैं वो तरह तरह के तर्क रखते हैं सामने, तो उनके सामने मैं वैसे ही चर्चा नहीं करता था। तो ग्रामीणों में ही मैं उनसे ये बात करता था कि देखो देश क्या कर रहे हैं, बाकी वाले देश क्या कर रहे हैं, जैसे चाइना क्या कर रहा है, स्पेन क्या कर रहा है, अबीसीनिया क्या कर रहा है, मिडल यूरोप क्या कर रहा है, मिस्र और पश्चिमी एशिया जो है या सोवियत यूनियन जो है वो क्या कर रहे हैं, उन सब का वो जिक्र करते थे कि वहाँ के लोग कैसे हैं, कैसे रहते हैं, हमें भी वैसे रहना चाहिए, उनको कॉपी करना चाहिए। तो ये सारी बातें वो करते थे, ठीक है। और वो नेहरू जी एक बात और कहते हैं कि नेहरू जी एक बात कहते हैं कि आ, आ, मैं जलसे में लोगों से एक प्रश्न पूछता था कि Bharat mata क्या है। ये आप जो भारत माता की जय, भारत माता की जय, ये नारे देते हो मेरे आने पर, ये क्यों देते हो, बताओ Bharat mata है क्या? तो कुछ एक किसान भाई एक बार खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि ये जो Bharat mata है, Bharat mata है, ये मतलब हमारी हमारी जो धरती है उसकी बात करते हैं हम लोग और उसी को हम लोग जय कहते हैं, ठीक है। तो नेहरू जी कहते हैं कि मैंने भी उसकी इन बातों पर सहमति जताते हुए मैंने भी ये कहा था निष्कर्ष के रूप में कि Bharat mata क्या है, ठीक है।
लोग कहते हैं कि धरती Bharat mata है, और मैं कहता हूँ कि ये जो धरती है, इसमें जो जितने भी जगहें हैं, जितनी भी ज़मीन है, जितने भी जानवर हैं, जितनी भी खेती बाड़ी, जितने देवी देवता, जितने बड़े बड़े पुराने स्थल, नदियाँ, पहाड़, ये जो सब दिखाई देता है आपको, ये सब क्या है? Bharat mata ही है। और ये Bharat mata ही कहलाते हैं। और हम भी उन्हीं में एक हैं, इंसान। हम भी उन्हीं में इंसान, इंसान रूपी हम भी Bharat mata हैं, हम उन्हीं के अंश हैं। तो अर्थात Bharat mata हम खुद ही हैं। तो इसलिए ये जो Bharat mata की जय हम लोग नारा लगाते हैं, ये हम किसी का नारा ना लगा करके हम खुद का ही नारा लगाते हैं। भारत, भारत, Bharat mata की जय, Bharat mata की जय, ये हम खुद के लिए ही नारा लगाते हैं। तो ये बस इतना छोटा सा ही पार्ट था, बहुत बड़ा पार्ट नहीं है, तो लंबी वीडियो नहीं खींचूंगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और हमारे साथ जुड़े रहें। बाकी अगर आपने ये वीडियो पूरी डिटेल में देखनी है तो हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के देख लें। धन्यवाद।